MediaTek Dimensity 1200 Processor, जिसको आप स्नैपड्रैगन 870 प्रोसेसर से कंपेयर कर सकते हो। तो यहाँ पर हम जानने वाले हैं MediaTek Dimensity 1200 Processor के साथ आने वाले चार मोबाइल के बारे में, कौन से हैं ये मोबाइल और इनमें से आपको कौन सा अच्छा रहने वाला है। इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक सारा देखिएगा। So let's start. MediaTek Dimensity 1200 processor के साथ आने वाला जो सबसे पहला स्मार्टफोन है वो है Realme X7 Max। Realme X7 Max इसका रेट आपको सत्ताईस हज़ार रुपये देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छा ये स्मार्टफोन है। 6.43 इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। 120 एचजेड का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अगर इसे कैमरास की बात करें तो बैक में आपको तीन कैमरा का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि है sixty four M P plus eight M P plus two M P. Front में यहाँ पर आपको सिक्सटीन एम पी का कैमरा देखने को मिल जाता है। इसके अंदर आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है। पचास वाट की चार्जिंग से आप इसको यहाँ पर चार्ज कर पाओगे। तो गाइस MediaTek Dimensity 1200 Processor के साथ ये आपको देखने को मिलता है। इसका रेट यहाँ पर सिर्फ आपको सत्ताईस हजार रुपये देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रोसेसर के साथ सबसे सस्ता मोबाइल आपको यही देखने को मिलता है इस टाइम। MediaTek Dimensity 1200 Processor के अंदर जो सेकंड मोबाइल आता है वो है Poco F3 GT। ये अभी लॉन्च नहीं हुआ है, ये आपको तेईस जुलाई को देखने को मिलेगा। बट इसके जो सभी फीचर हैं वो सब बाहर आ चुके हैं। ये आपको MediaTek Dimensity 1200 Processor के साथ देखने को मिलने वाला है। 6.67 इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिलने वाली है। 120 एचजेड का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी आपको वैसा ही कैमरा देखने को मिलता है जो कि sixty four M P plus eight M P plus two M P. Front में आपको सिक्सटीन एम पी का कैमरा देखने को मिलेगा। पाँच हजार एम एच की बैटरी इसके अंदर देखने को मिलने वाली है। सिक्सटी फाइव वाट से आप इसको चार्ज कर पाओगे। तेईस जुलाई को ये लॉन्च होने वाला है। इसके सभी फीचर लीक हो चुके हैं, बट ये थोड़े से फीचर ऊपर नीचे हो सकते हैं। अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये आपको अट्ठाईस हज़ार या फिर उनतीस हज़ार रुपये का देखने को मिलेगा। तो तीस हज़ार रुपये से कम कम ये आपको देखने को मिलता है। MediaTek Dimensity 1200 के साथ ये आपको देखने को मिलेगा। MediaTek Dimensity 1200 के साथ आने वाला जो थर्ड मोबाइल है वो है OnePlus Nord 2। ये भी अभी लॉन्च होने वाला है। बाईस जुलाई को आपको इंडिया के अंदर देखने को मिलेगा। इसके सभी फीचर भी लीक हो चुके हैं। MediaTek Dimensity 1200 के साथ ही आपको देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर आपको 6.4 इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। नब्बे एचजेड का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है। अगर इसी कैमरास की बात करें तो यहाँ पर आपको बैक में तीन कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि है पचास प्लस आठ प्लस दो। फ्रंट में आपको बत्तीस एमपी का कैमरा देखने को मिलता है। तो यहाँ पर कैमरा काफी अच्छा दिया गया है और यहाँ पर वन प्लस की ब्रांड देखने को मिल जाती है। पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी दी गई है। सिक्सटी फाइव वाट की चार्जिंग के साथ ये आने वाला है। बट यहाँ पर इसका जो प्राइस है वो भी कंफर्म नहीं हो रहा है। तो काफी सारी रिपोर्ट बता रही है ये आपको बत्तीस हजार रुपए का देखने को मिलने वाला है। तो गाइस आपको तीस हजार या फिर बत्तीस हजार रुपए के आसपास ही देखने को मिलने वाला है OnePlus Nord 2। इस लिस्ट में जो फोर्थ स्मार्टफोन आता है MediaTek Dimensity 1200 के साथ वो है Oppo Reno 6 Pro। ये अभी अभी लॉन्च हुआ था। इसके अंदर आपको 6.55 इंच की Full H D plus AMOLED display देखने को मिलेगी, नब्बे एच जेड का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। बैक में आपको चार कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलता है जो कि ये sixty four M P plus eight M P plus two M P plus two M P. Front में आपको बत्तीस एम पी का कैमरा देखने को मिलेगा। पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी दी गई है, सिक्सटी फाइव वाट की चार्जिंग से आप इसको चार्ज कर पाओगे। इसका जो रेट है वो है चालीस हज़ार रुपये। तो रेट इसका इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रख दिया है, इसकी टक्कर में और भी काफ़ी सारे मोबाइल हैं। सो यहाँ पर इसका रेट थोड़ा सा ज़्यादा है, MediaTek Dimensity 1200 ही देखने को मिलता है। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे मोबाइल आपको देखने को मिल जाते हैं। तो भाई इस समय तक सिर्फ यहाँ पर आपको चार मोबाइल देखने को मिलते हैं MediaTek Dimensity 1200 के, जो कि अभी दो मोबाइल अभी आने वाले हैं। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे आगे आने वाले हैं। तो भाई ये थे वो चार मोबाइल और ये था इन सभी का कंपेरिजन। अगर आप इनके बारे में कुछ जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thanks for watching.